हेलो गाइस, क्या आप भी यहाँ पर इजीली देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं या देख पा रहे हैं? या आप यहाँ पर जल्द से यार कमेंट में बताना, ठीक है। तो आज का जो हमारा बेसिकली टॉपिक है वह है class 10th के लिए है, और जो कि आप देख सकते हैं NCERT solution, ठीक है। और इसके बाद हमारा जो चैप्टर का नाम है कुछ इस प्रकार से है, अम्ल क्षारक और लवण, ठीक है। तो अम्ल क्षारक और लवण यह आपका चैप्टर का नाम है, यानी यानी अगर इंग्लिश में बात करें गाइज तो acid base and salt ये आपको क्या है, चैप्टर का नाम है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि आज हमारा जो अध्याय है ना हंसते हंसते समाप्त हो जाएगा। जी हाँ गाइज, हमारा आज का अध्याय यह समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो पूरा ही बारीकी से मैंने बताया है इस वीडियो में, तो आप देखने का बहुत ही आसानी से प्रयास कीजिएगा। और यहाँ पर मैंने लिख के रखा है कि साथ ही नोट्स मिलेगा। जी हाँ गाइज, साथ ही आपको क्या मिलेगा, तो नोट्स मिलेगा। कहने का मतलब यह है कि अगर आप बाई मिस्टेक अगर वीडियो को रोक कर नहीं लिख पाते हैं नोट्स, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका दे दिया हूँ, मतलब इसको चिपका ही दिया हूँ, यानी और चिपकाने के साथ साथ मैंने लिंक दे दिया है और आप वहाँ पर ना क्लिक करके देख लीजिएगा, ठीक है, इसका पीडीएफ। तो गाइस यहाँ पर अगर आप ये भी जानेंगे, हमारा जो पिछला जो चैप्टर का नाम था रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, वह हमारा समाप्त हो चुका है। तो अगर आप उसको देखे नहीं है तो यार देखने का प्रयास करना, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं कि आज का जो हमारा लेक्चर है वह है अम्ल क्षारक और लवण, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं सबसे पहले कि आखिर यह अम्ल होता क्या है, इसके बाद समझेंगे क्षारक और इसके बाद समझेंगे लवण, ठीक है। तो बहुत ही बारीकी से आप समझिएगा, आपको कभी भूलेंगे नहीं कि यह आखिर है क्या। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एसिड, एसिड यानी अम्ल, तो यहाँ पर अम्ल है। तो अब हम समझते हैं कि अम्ल का जो डिफिनेशन है कुछ इस प्रकार के, आप देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर अम्ल का क्या है डिफिनेशन है, मैंने एक एक करके तोड़ तोड़ कर लिख दिया है। तो यहाँ पर अम्ल हम किसको कहेंगे, तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि स्वाद में खट्टे होते हैं। जी हाँ, अगर आपको अम्ल कहीं पर नजर आएंगे तो यार स्वाद में क्या होंगे, वे खट्टे होंगे। अब खट्टे कहने का मतलब एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे तो हमारा जो अंगूर होता है, अंगूर के साथ साथ इमली होता है, और इमली के साथ साथ आप अगर समझेंगे तो इमली, अंगूर और कह सकते हैं आम का जो अचार होता है वो भी क्या होता है, खट्टा होता है। और इसके बाद संतरा का रस और नींबू का रस, ये सब क्या होते हैं, तो गाइस ये सब आपको खट्टे होते हैं। तो जो पदार्थ खट्टा होगा ना उसको हम क्या कहेंगे, अम्ल कहेंगे। तो यह भी बात आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि लिट, यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो नीले लिटमस को लाल में बदल देता हो, कहने का मतलब यह है कि हमारा जो नीला लिटमस पत्र होता है वह क्या होता है, एक सूचक होता है, और जैसे ही अगर उस पर हम अम्ल डालते हैं तो वो क्या करता है ना गाइस कि वो लाल कर देता है। तो ये बात आपको ख्याल रखनी है। अभी हम आगे बात करेंगे कि नीले लिटमस पत्र क्या है और लाल लिटमस पत्र क्या है, ये सबका बारे में आज इस वीडियो में आपको बहुत ही बारीकी से बताएंगे, ठीक है। और इसके बाद यह भी बात आपको ख्याल रखनी है कि हमारा जो अम्ल होता है ना, वे जलीय विलयन में, जलीय विलयन कहने का मतलब यह कि जो जल में जो विलयन होगा उनमें क्या करेगा यह कि हाइड्रोजन प्लस आयन, यानी हाइड्रोजन प्लस कहने का मतलब हाइड्रोजन धन आयन देते हैं। लाइक अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे अम्ल हैं जो कि आपको जलीय विलयन में आपको क्या करेंगे, आपको हाइड्रोजन प्लस आयन, यानी हाइड्रोजन एच का मतलब हाइड्रोजन और प्लस का मतलब धन आयन, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर, और हाँ आपको पता है कि प्लस होगा तो धन होगा और माइनस होगा तो क्या होगा, ऋण होगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप उस अम्ल का नाम देखना चाहते हैं जो कि हमारा जो है जल में क्या देते हैं, तो हाइड्रोजन प्लस आयन देते हैं। लाइक अगर बात करें तो जैसे आप देख सकते हैं H C L, H C L क्या है, तो हमारा एक अम्ल है जो कि आप नीचे देख सकते हैं। एच सी एल का मतलब होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है। तो यह आपको क्या करेंगे, जल में ना आपको हाइड्रोजन प्लस आयन देंगे, ठीक है। और इसके बाद आता है H two S O four यानी सल्फ्यूरिक अम्ल। ये क्या है, तो ये आप देख सकते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल है। ये भी आपको क्या करेंगे, जल में आपको हाइड्रोजन प्लस आयन देंगे। और इसके बाद है C H three C double O H, यानी यह क्या है, एक एसिटिक अम्ल होती है जिसको हम एसिटिक भी कह सकते हैं। तो ये आपको अम्ल जो होती है ना यार, ये भी आपको जलीय विलयन में प्लस आयन देती है, ठीक है। और इसके बाद आता है साइट्रिक अम्ल, ये भी क्या करता है यार, ये भी आपको जलीय विलयन में आपको हाइड्रोजन प्लस आयन देते हैं। तो ये सभी बातें आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। और इसके बाद आता है कि इसका जो हमारा पीएच मान होता है ना, वो क्या होता है, सात से कम होता है। कहने का मतलब यह है कि हमारा पीएच एक स्केल होता है, उस पर एक से लेकर चौदह तक एक मान होता है, उसमें दर्शाया होता है कि अगर सात से कम होगा तो वे सब पदार्थ को हम अम्ल बोलेंगे, और सात से ज़्यादा होगा तो उसको हम क्षारक बोलेंगे, और सात के बराबर होगा उसको हम उदासीन बोलेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको अभी आगे समझाऊंगा कि आखिर पीएच आखिर होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर अम्ल अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो बहुत ही इजीली यहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो ये सब बात आपको आसानी से आई कि नहीं आई। तो दा, तो दोस्तों चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस यहाँ पर अगर आप आगे की बातों को समझेंगे, और हाँ यहाँ पर आपने मैंने यार लिख कर भी क्या रखा है कि यहाँ पर हाइड्रोजन प्लस आयन यानी हाइड्रोजन के धन आयन यहाँ पर देते हैं, ठीक है। तो चलिए अब दोस्तों समझते हैं आगे की बातें।
तो आगे बढ़ने से पहले अब हम समझते हैं कि आखिर सांद्र अम्ल, यहाँ पर देख सकते हैं सांद्र अम्ल हम किसको कहेंगे और इसके बाद हम समझेंगे कि तनु अम्ल किसको कहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इजीली परिभाषा को देखेंगे तो लिखा हुआ है कि जिसमें अम्ल अधिक मात्रा में और जल अल्प, अल्प यानी कहने का मतलब थोड़ा मात्रा में हो, तो गाइस वैसे अम्ल को हम क्या बोलेंगे, सांद्र अम्ल कहेंगे। कहने का मतलब यह है गाइस कि जब भी हमारा अम्ल, देखिए एक समझाते हैं हम, जैसे ये हमारा बाल्टी है, ठीक है, और मानते हैं यार यहाँ पर क्या है बाल्टी, और इसमें बहुत सारा क्या है अम्ल है, यहाँ पर बहुत सारा क्या है अम्ल है, और यहाँ पर थोड़ा सा अगर पानी रहेगा ना तो ऐसे अम्ल को हम क्या कहेंगे, हम सांद्र अम्ल कहेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ख्याल रखनी है। और इसके बाद आता है तनु अम्ल। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि जिसमें अम्ल अल्प यानी थोड़ा मात्रा में और जल अधिक मात्रा में, कहने का मतलब यह है कि हमारा एक बाल्टी रखा हुआ है, एक, एक डग है, और डग में बहुत सारा क्या है यहाँ पर जल है, और बहुत सारा इसमें जल है, तो जल में थोड़ा सा अगर हम अम्ल मिला देंगे तो हमारा जो ये विलयन होगा ना वो क्या होगा, वे आपको तनु अम्ल होगा। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखने का प्रयास कीजिए। तो चलिए अब हम समझते हैं कि आखिर आगे हम क्या समझने वाले हैं। तो आइए दोस्तों अब हम समझते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है क्षारक। क्षारक का अगर इंग्लिश बात करें तो वह, वह होता है बेस, ठीक है। तो यहाँ पर क्षारक का बहुत ही आसानी से मैंने डिफिनेशन लिख दिया है, यार आप यहाँ पर लिखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि क्षारक स्वाद में कड़वे होते हैं। कहने का मतलब यह है कि क्षारक जो होते हैं ना वे स्वाद में कड़वे होते हैं। कहने का मतलब यह है कि हमारा जो, जिसे आप नीम के पत्ता समझ रहे हैं, हमारा जो नीम का पत्ता होता है वो क्या होता है, एक तरह से यार कड़वा ही होता है। अगर आप उसको चबाओगे ना तो यार मुंह से यार उल्टी हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पर नीम का जो पत्ता है वो भी क्या है, एक क्षारक की तरह होता है। और इसके बाद आप समझ रहे हैं घरों में जो करेला होती है, यार करेला भी एक तरह से क्या होता है, कड़वा होता है, यानी क्षारक होता है, ठीक है। तो कोई भी पदार्थ अगर कड़वा होगा, जैसे अगर बात करें तो नीम का पत्ता और यानी जो यार ज़बरदस्ती ढुकाया जा सकता है, मतलब हम लील ही नहीं सकते, तो यार वैसे को हम समझेंगे क्या कि वो क्षारक है। आप कच्चा बेर भी समझ सकते हैं, हमारा जो कच्चा बेर भी होता है यार वो बहुत ही अजब टाइप की लगती है, तो वो भी क्या है, एक कड़वा है। और इसके बाद अगर आप समझेंगे तो आपका जो घरों में जो साबुन होता है, जो स्नान करते हैं, तो यार कभी काल अगर आपको बाई मिस्टेक अगर मुंह में चला जाता है तो यार गजब टाइप की वहाँ पर फीलिंग होती है। तो हमारा जो साबुन होता है वो भी आपको क्या है, वो कड़वा होता है।
ठीक है। तो आपको बस यहाँ पर ये बात ख्याल रखनी है कि क्षारक हम किसको कहेंगे, तो कोई भी पदार्थ होगा जिसका जो स्वाद होगा ना वो क्या होगा, कड़वा होगा, ठीक है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। समझते हैं कि यह क्या करती है कि लाल लिटमस को नीले में बदल देती है। कहने का मतलब यह है कि मैंने यहाँ पर आपको बता के रखा है, आप देखने का प्रयास कीजिएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो नीले लिटमस को लाल में बदल देती हो, यानी हमारा अम्ल जो होता है नीले लिटमस को लाल में बदल देती है, लेकिन लाल लिटमस पत्र को क्या करती है ना कि उस पर कुछ प्रभाव ही नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर इसमें नीले लिटमस पत्र को क्या करती है, लाल कर देती है। और यहाँ पर क्षारक में क्या है, तो क्षारक में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि लाल लिटमस को क्या कर देती है, नीला में बदल देती है। तो गाइस यहाँ पर लिटमस लिटमस आपको समझ नहीं आ रही होगी, लेकिन मैं अभी आपको जो आगे समझाऊंगा ना तो यार इजीली द माइंड में डायरेक्ट घुस ही जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये लाल लिटमस को क्या कर देती है, नीले में बदल देती है। और इसके बाद आता है इसका जो पीएच होता है, इसका जो पीएच मान होता है यार सात से अधिक होता है, ठीक है। और इसके बाद ये जलीय विलयन में हाइड्रोजन सॉरी हाइड्रोक्साइड ये ऋण आयन देते हैं, ऋण यानी घटा आयन देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख कर क्या रखा है, OH का मतलब भी यहाँ पर मैंने लिख रखा है, हाइड्रोक्साइड के यहाँ पर ऋण आयन देती हैं, यानी घटा वाली आयन यहाँ पर देते हैं। उदाहरण में अगर बात करें तो कौन-कौन से यहाँ पर क्षारक हैं जो कि आपको ना क्या करते हैं, ये आपको जल में, जलीय विलयन में आपको हाइड्रोक्साइड ऋण आयन देते हैं। तो लाइक अगर बात करें तो यहाँ पर उदाहरण में आप देख सकते हैं मैंने लिख रखा है कि NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये क्या है, ये आपका क्षारक है, ठीक है। और इसके बाद है KOH यानी ये भी क्या है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये भी क्या है, एक आपका क्षारक है। और इसके बाद आता है NH4OH यानी अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये आपको क्या है, क्षारक है। तो ये सब अगर आपको क्षारक है तो ये सब आपको हमारा जो जलीय विलयन होगा ना उसमें आपको हाइड्रोक्साइड आपको ऋण आयन देंगे, ठीक है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। हालांकि मैं आप तेज बोलूंगा और आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा। तेज बोलने का मतलब यह है कि यार चैप्टर को समाप्त करनी है, ठीक है, ठीक है। तो यार समझते ही समझते, और हाँ गाइस यहाँ पर मैं आपको अब समझा देता हूँ कि यार अब ना हमारा जो और ज़रा से इसको और साइज छोटा करते हैं। तो गाइस यहाँ पर अब हम मैं आपको समझा दे रहा हूँ कि आखिर क्षारक होता क्या है। तो गाइस यहाँ सॉरी क्षार होता क्या है, क्षारक तो मैंने समझ लिया। तो क्षार यहाँ पर होता है कि जो क्षारक यानी कोई भी क्षारक है अगर वह जल में अच्छी तरह घुल जाए, जैसे यहाँ पर एक बाल्टी है और इस बाल्टी में मैंने क्षारक को डाला, कोई भी मतलब क्षारक को डाला, तो यहाँ पर जो क्षारक अच्छी तरह पानी में घुल जाएंगे तो उनको हम क्या कहेंगे, तो उनको हम कहेंगे क्षार। अगर लाइक अगर बात करें तो हमारा NaOH यानी यह जो होता है ना ये आपको क्षारक होता है जो कि पानी में घुल जाता है। तो ये आपको क्या है, ये आपको क्षार है। तो क्षार और क्षारक में थोड़ा सा ही अंतर है, तो आपको यहाँ पर घबरानी नहीं है, ठीक है।
तो आइए दोस्तों अब हम समझते हैं आगे की बातें, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैंने अब समझा क्या रखा है, हमने अम्ल क्षारक और अम्ल क्षारक तो मैंने बात कर लिया है। अब हम बात करते हैं कि आखिर यह लवण होता क्या है। तो आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए कि लवण का जो इंग्लिश होता है वो होता है salt, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो लवण का जो परिभाषा है बहुत ही आसानी से यार मैंने लिख रखा है। तो लिखा हुआ है कि वह पदार्थ जिसका स्वाद न हो, यानी कुछ भी ना हो, ठीक है, हम खाए तो पता ही ना चले कि यार इसका स्वाद कैसा था, यानी वह पदार्थ जिसका स्वाद कुछ भी न हो, यानी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आपको यही याद रखना है कि वह पदार्थ जिसका स्वाद न हो, यानी वह उदासीन हो, ठीक है। और इसके बाद यह है कि जो नीले लिटमस पत्र पर अथवा लाल लिटमस पत्र पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता, यानी अगर हम लवण को डालेंगे नीले लिटमस पत्र और लाल लिटमस पत्र पर तो उस पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ेगा, वो जैसा था वैसा ही आपको लिटमस पत्र रहेगा, ठीक है। और इसका जो पीएच मान होता है वह कितना होता है, सात होता है, यानी यह क्या है, उदासीन है, ठीक है। और इसके बाद ये आता है कि ये हमारा जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह अम्ल क्षारक को मिलाने से बनता है। कहने का मतलब यह है कि हम लवण किसको कहेंगे, तो गाइस जब भी हमारा अम्ल और क्षारक मिलेगा तो यह हमारा क्या बनाएगा, लवण बनाएगा, ठीक है। तो अम्ल और क्षारक मिलने पर आपको क्या बनाएंगे, लवण बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लिख भी रखा है कि यह अम्ल और क्षारक को मिलने से बनता है। और इसके पास यह क्या है, एक तरह का यौगिक है। क्यों यौगिक है, क्योंकि यार यह ना अम्ल और क्षारक को मिलने से बना है, यानी दो तत्वों को मिलने से बना है। यानी यौगिक हम किसको कहेंगे, दो या दो से ज़्यादा भी तत्व मिलकर अगर एक नए चीज़ का निर्माण करते हैं तो वो आपका जो होता है क्या होता है, एक यौगिक होता है, ठीक है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। और ज़्यादातर जो लवण होते हैं यानी नमक उसको हम कह सकते हैं, वे क्या होते हैं, ठोस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो मैंने तो अम्ल क्षारक और लवण आपको क्लियर कर दिया कि आखिर यह होता क्या है, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। आइए दोस्तों अब हम समझते हैं कि आखिर यह सूचक होता क्या है। तो आ गई बात बहुत ही मेन मुद्दा पर, और अब हम समझते हैं कि आखिर यह सूचक होता क्या है। तो आप देखेंगे तो सूचक, सूचक यानी इंडिकेटर्स। तो गाइस यहाँ पर हमारा जो सूचक ये पढ़ने की जरूरत क्यों पड़ेगी, तो आपको तो पता है, मैंने आपको अम्ल क्षारक और लवण बताया। तो क्या आप किसी भी पदार्थ को चख कर क्या आप पता लगा सकते हैं कि वो अम्ल है और क्षारक है? जी हाँ, आप पता तो लगा सकते हैं, बट वहाँ पर कुछ ही पदार्थों को पता लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ पदार्थ ऐसे भी होंगे जिसको आप चखिएगा तो हो सकता है आपकी वहाँ पर मृत्यु हो जाए।
ठीक है। तो इसीलिए हमारा सूचक बनाया गया है कि सूचक वह पदार्थ होता है जो अम्ल क्षारक के गुणों को बताता है कि वह ए, कोई भी पदार्थ अम्ल है कि क्षारक है, वो आपको बताता है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा कि सूचक का जो परिभाषा है बहुत ही आसानी है कि सूचक दिए गए किसी विलयन में अम्ल या तो क्षारक की उपस्थिति को दर्शाते हैं। यानी सूचक वह पदार्थ होता है जो कि अम्ल और क्षारक को क्या करता है, यह बताता है। और इसके बाद अम्ल क्षारक को बताता है सूचक। तो सूचक का जो रंग या तो गंध वो तो अम्लीय या एवं क्षारीय माध्यम से बदल जाता है। कहने का मतलब यह है कि हमारा जो सूचक होगा, सूचक में अगर हम जैसे ही अम्ल डालेंगे तो अम्ल डालेंगे तो हो सकता है उसका रंग परिवर्तन हो जाए, हो सकता है इसका गंध परिवर्तन हो जाए। और इसके बाद क्षारक डालेंगे तो हो सकता है जो अम्ल का जो गंध था उसे अलग टाइप किया है, जो अम्ल का जो रंग था उसे अलग टाइप किया है। तो हमारा सूचक क्या करता है कि अम्ल डालेंगे तो अम्ल के अनुसार उसका रंग बदल जाएगा और क्षारक डालेंगे तो क्षार के साथ उसका रंग बदल जाएगा। तो सूचक बस आपको यहाँ पर यह ख्याल रखना है कि जो अम्ल और क्षारक उपस्थिति को बताते हैं कि कोई भी पदार्थ अम्ल है कि क्षारक है, ठीक है। तो यार ऐसे कैसे हम किसी भी पदार्थ को तो चख कर बता नहीं सकते हैं कि कोई भी पदार्थ अम्ल है या क्षारक है। तो हमारा सूचक ही बताता है कि कोई भी पदार्थ अम्ल है या क्षारक है। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारा जो सूचक होते हैं ना, वे आपको तीन प्रकार के होते हैं। लाइक अगर बात करें तो पहला होता है प्राकृतिक सूचक। क्या होता है? तो यार पहला होता है प्राकृतिक सूचक, और इसके बाद होता है आपका कृत्रिम सूचक, और जिसको हम कह सकते हैं संश्लेषित सूचक। और भी इसको अगर इजीली समझे तो इसको कहते हैं मानव निर्मित सूचक, ठीक है। और इसके बाद आता है गाइस गंधीय सूचक। क्या आता है? गंधीय सूचक। तो यहाँ पर यह भी बात आपको याद रखनी है। अब हम समझते हैं सबके बारे में और बहुत ही बारी बारी से, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं सबके बारे में और बहुत ही बारी बारी से। तो सबसे पहले आता है हमारा यहाँ पर प्राकृतिक सूचक, जो कि मैंने यहाँ पर लिख रखा है सूचक, जिसमें आता है हमारा प्राकृतिक सूचक। तो गाइस जब हम समझते हैं कि आखिर यह प्राकृतिक सूचक होता क्या है, तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने परिभाषा को इजीली लिख रखा है कि वे सूचक, यानी वे सूचक जो पादप से प्राप्त होते हैं उन्हीं को हम कहते हैं प्राकृतिक सूचक। कहने का मतलब यह, अगर आप इजीली समझेंगे तो वैसे सूचक जो मतलब शुरू से लेकर अंत तक पहले से ही होता ही होता हो, वैसे सूचक को हम क्या बोलेंगे यार? तो यार वैसे सूचक को हम बोलेंगे प्राकृतिक सूचक। यानी अगर इजीली आप देखेंगे तो यार क्या हमने पादप को बनाया है? नहीं बनाया है। यानी वे जन्म से ही आते हैं, जन्म से वे मर जाते हैं, यानी शुरू से लेकर अंत तक होते ही होते हैं। तो आपको बस यहाँ पर यह ख्याल रखना है कि कोई भी सूचक है जो कि आपको पहले से ही होता हो, बस उसमें थोड़ा सा हेल्प करना होता है, तो वैसे सूचक को हम क्या बोलेंगे? प्राकृतिक सूचक, ठीक है। यानी जिसको किसी ने नहीं बनाया उन्हीं को कहते हैं प्राकृतिक सूचक।
जैसे अगर बात करें तो क्या हल्दी को किसी ने बनाया है? यहाँ पर आप देखेंगे तो हल्दी को किसी ने बनाया है, तो हल्दी क्या है? तो यार हल्दी आपका एक प्राकृतिक सूचक है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद आता है लिटमस पत्र। लिटमस पत्र भी आपका यह क्या है? प्राकृतिक सूचक है, ठीक है। और इसके बाद आता है अड़हुल की पंखुड़ियाँ भी आपको क्या है? प्राकृतिक सूचक है। और भी बहुत सारे फूल हैं, जैसे कि अगर बात करें तो हाइड्रेंजिया और पेटूनिया, और इसके बाद देख सकते हैं जेरेनियम, ये सब आपके फूल हैं, ये भी आपको क्या है? प्राकृतिक सूचक है। तो प्राकृतिक सूचक में आपको क्या क्या आते हैं, आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट यानी ले लीजिए, ठीक है, ठीक है। तो अब हम समझते हैं प्राकृतिक सूचक तो हमें आ गई समझ में। अब हम समझते हैं कि आखिर अगला क्या है। तो अगला जब दूसरा में जो हमारा जो सूचक का नाम है वह है कृत्रिम सूचक। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिख रखा है कृत्रिम सूचक, यानी कहेंगे तो संश्लेषित सूचक, और इजीली कहेंगे तो मानव निर्मित सूचक। यानी अगर आप इजीली परिभाषा को देखेंगे तो आपको बहुत ही आसानी से समझ आएगी कि वे सूचक जो रसायनों द्वारा बनाए जाते हैं उन्हीं को कहते हैं कृत्रिम सूचक। कहने का मतलब यह कि आप देखेंगे यहाँ तो लिखा हुआ क्या है कि मनुष्य द्वारा रासायनिक पदार्थों का उपयोग कर बनाया गया सूचक को ही हम क्या कहेंगे, तो वे आपको कहेंगे हम कृत्रिम सूचक, या कहेंगे हम संश्लेषित सूचक, या अगर इजीली समझे तो मानव निर्मित सूचक। इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि गाइज यहाँ पर रासायनिक पदार्थों का उपयोग कर किसी प्रयोगशाला में यहाँ पर बनाया जाता है, तो यह जन्म से ही नहीं होता है, इसको बहुत सारा मेहनत कर कर बनाया होता है। तो कृत्रिम सूचक यानी मानव द्वारा बनाया गया सूचक, यानी उसको क्या कहेंगे हम? संश्लेषित सूचक, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारा जो संश्लेषित सूचक का जो उदाहरण है, यानी कृत्रिम सूचक का जो उदाहरण है, यहाँ पर देख सकते हैं पहला है फिनोफ्थेलिन, तो ये आपको क्या है? ये आपको कृत्रिम सूचक है। और इसके बाद आता है मेथिल ऑरेंज, यह भी आपको क्या है? यह आपको कृत्रिम सूचक है, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। अगला आता है हमारा सूचक में, वो आता है गंधीय सूचक। क्या आता है? तो अगला हमारा आता है गंधीय सूचक, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो गंधीय सूचक, तो सूचक का जो तीसरा प्रकार है वह है गंधीय सूचक। तो यहाँ पर अगर आप डिफिनेशन को देखेंगे तो लिख, यहाँ पर ना जरा सा पेन चल नहीं पा रही है, तो यहाँ पर आप जरा सा रुकिएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि जिन पदार्थों की गंध अम्लीय एवं क्षारीय माध्यम से बदल जाए तो उसे हम कहते हैं गंधीय सूचक। कहने का मतलब यह है गाइज कि अगर मानते हैं यहाँ पर कोई पदार्थ है, ठीक है, और उसमें जैसे ही अगर हम अम्ल डालते हैं तो उसका जो गंध होगा ना वो आपको बदल जाएगा। तो वैसे सूचक को हम क्या बोलेंगे? तो गंधीय सूचक, यानी जो गंध को ही बता, गंध को ही वहाँ पर चेंज कर देता हो कि वह क्या है वो क्या नहीं है, तो ऐसे सूचकों को हम क्या बोलेंगे? तो गंधीय सूचक। तो हमारा जो गंधीय सूचक में होता है व्यक्त होता है, यहाँ पर देख सकते हैं प्याज के रस भी क्या है, एक गंधीय सूचक में आता है।
और इसके बाद में वैनिला, और इसके बाद देख सकते हैं लौंग का तेल, अगर बोलचाल की भाषा में समझे तो लवंग हम उसको बोलते हैं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर मैंने तीन सूचकों के बारे में बता दिया है। अब हम समझते हैं कि आखिर अब समझने क्या वाले हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है, ध्यान दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा लिखा है प्राकृतिक सूचक में सबसे पहले मैं बात करता हूँ हल्दी के बारे में कि अगर हल्दी पर हम अम्ल डालेंगे तो क्या होगा और क्षार डालेंगे तो, यानी क्षारक डालेंगे तो क्या होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हल्दी क्या होता है, पीले रंग का एक सूचक होता है, यानी हल्दी का जो रंजक होता है, सूचक यानी रंजक, तो हमारा जो हल्दी का जो रंजक होता है वो क्या होता है, पीले रंग का होता है। और इसमें जैसे ही अगर हम अम्ल डालते हैं तो हमारा क्या हो जाता है, वो हल्दी ना पीला ही रहता है। क्या होता है, हल्दी पीला ही रहता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर लगता है कि आंख यहाँ पर चमक रहा है, बट यहाँ पर मैं आपको जरा से इसको बैकग्राउंड कलर चेंज करने का प्रयास कर रहा हूँ। तो साथियों मैं यहाँ पर बैकग्राउंड को चेंज कर लिया है और आप यहाँ पर देखिएगा तो हमारा जो हल्दी जो होता है, और थोड़ी सी हम इसको पेन की कलर चेंज करते हैं, हमारा जो हल्दी होता है वो क्या होता है, इसका पीले रंग का सूचक होता है। और जैसे ही इसमें हम अम्ल डालते हैं तो क्या होता है कि वह ना पीला ही रहता है उसका, यानी हल्दी क्या है, एक सूचक है जिसमें हम अम्ल डालेंगे, जरा सा इसको भी हम करते हैं। जैसे हमारा हल्दी का ये क्या है, ये आपको हल्दी एक सूचक है, जैसे इस पर अगर हम अम्ल डालेंगे तो इसका जो रंग होगा ना, जैसा है वैसा ही हो जाएगा, और इसके बाद जैसा है मतलब वैसा ही रह जाएगा। और जैसे ही इस पर अगर हम क्षारक डालते हैं तो हमारा क्या हो जाता है, लाल हो जाता है। तो गाइस समझने का एक अगर सिंपल सा परिभाषा है कि जैसे अगर आप खाना वाना अगर खाते होंगे तो बाय मिस्टेक अगर आपको शरीर में कहीं पर कपड़ों में अगर हल्दी लग जाती है और जैसे ही उस, उसको अगर हम किसी से धुलाई करवाते हैं तो हमारा धुलाई करने वाला क्या होता है, तो वो क्षारक होता है। तो देखते होंगे कि वह क्या हो जाता है, लाल हो जाता है, ठीक है। तो आप ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। तो मैंने हल्दी के बारे में बता दिया है, अब हम समझते हैं आगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो दूसरा जो प्राकृतिक सूचक है वह है लिटमस पत्र। तो लिटमस पत्र क्या है, तो लिटमस पत्र आप देखिए समझते हैं, आप बात पर यहाँ पर गौर कीजिएगा। तो लिटमस पत्र ना यार बैंगनी रंग का क्या होता है, एक रंजक होता है, यानी सूचक होता है, जो दो तरह का होता है, एक तो लाल लिटमस पत्र होता है और एक तो होता है नीला लिटमस पत्र, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा तो हमारा जो लिटमस पत्र होता है वो दो तरह का होता है, और लिटमस पत्र को हम लाइकेन पौधा से प्राप्त करते हैं, ठीक है, इसलिए यह क्या है, एक प्राकृतिक सूचक है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लाल लिटमस पत्र पर हम अगर जैसे ही अम्ल डालते हैं, जैसे कहने का मतलब यह है, जैसे हमारा यहाँ पर आप समझने का प्रयास कीजिए, यहाँ पर लाल लिटमस पत्र है, ठीक है, और इस पर हम जैसे ही क्या करेंगे कि अम्ल डालेंगे तो इसका जो रंग होगा ना वह आपको क्या हो जाएगा, नीला हो जाएगा, ठीक है, इसका जो रंग है क्या हो जाएगा, नीला हो जाएगा। तो यह बात भी आपको ख्याल रखनी है। और इसके बाद है नीले लिटमस पत्र पर जैसे ही हम अगर क्षारक डालते हैं तो वह क्या हो जाता है, लाल हो जाता है। कहने का मतलब यह है कि मैंने यहाँ पर समझा के रखा है कि लाल लिटमस पत्र पर अम्ल डालेंगे तो क्या हो जाएगा, नीला हो जाएगा। लेकिन वही नीला लिटमस पत्र पर अगर हम अम्ल डालेंगे तो हमारा जो रंग होगा उसका ना कुछ बदलेगा ही नहीं, यानी चेंज वहां पर नहीं होगा। यानी हमारा जो अम्ल होता है वो लाल लिटमस पत्र को ही प्रभाव करता है, यानी नीला लिटमस पत्र को वह प्रभाव नहीं करता है। और जैसे ही अगर हम क्षारक डालेंगे नीले लिटमस पत्र पर तो वह क्या हो जाएगा, लाल हो जाएगा। बट यहाँ पर लाल लिटमस पत्र पर अगर हम क्षारक डालेंगे तो वह क्या होगा, वहां पर रंग वहां पर वह क्या करेगा, चेंज नहीं करेगा, ठीक है। और इसके बाद इसी तरह का जो हमारा सूचक थे जैसे अड़हुल की पंखुड़ियाँ, यह भी क्या है, एक सूचक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर आप देखिएगा, अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो प्राकृतिक सूचक में मैं, मैंने बात किया हल्दी क्या प्राकृतिक सूचक, और लिटमस पत्र को ही मैंने बात कर लिया, तो और भी आप यहाँ पर समझ सकते हैं। और अब हम समझते हैं अगला जो है वह है कृत्रिम सूचक, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझने का प्रयास कीजिएगा। तो जरा से इसको मैंने बड़ा कर दिया है। अगला है कृत्रिम सूचक, यानी अगर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से आएगा कि पहला जो कृत्रिम सूचक था वो क्या था, फिनोफ्थेलिन। यह क्या है, तो यह हमारा यार कृत्रिम सूचक है, ठीक है। तो इसका जो हमारा रंजक होता है ना यार, पानी की तरह होता है। इसका जो सूचक होता है वो क्या होता है, ये पानी की तरह होता है, और इसका मतलब रंग जो होता है पानी की तरह होता है। और जैसे ही इसमें अगर हम अम्ल डालेंगे ना तो उसका जो रंग होगा ना नहीं बदलेगा, और जैसे ही हम क्षारक डालेंगे तो गहरा गुलाबी या कह सकते हैं बैंगनी रंग का हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर यह भी बात आपको ख्याल रखनी है, ठीक है। तो इसके बाद आता है हमारा अगला जो कृत्रिम सूचक है वह है मेथिल ऑरेंज। यह क्या है, तो ये आपको क्या है, कृत्रिम सूचक है, जो कि इसका जो रंजक होता है, इसका जो यह जो सूचक होता है ये पीले रंग का होता है, ठीक है। ये पीले रंग का होता है और इसमें हम जैसे ही अम्ल डालेंगे ना तो यह लाल हो जाएगा, और क्षार डालेंगे तो उस पर क्या होगा, जैसा है वैसा ही रह जाएगा, यानी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो अगला जो हमारा आता है गंधीय सूचक। तो गंधीय सूचक को भी हम थोड़ा सा समझते हैं। तो गंधीय सूचक में हमारा क्या था, प्याज के रस। अगर प्याज का रस में जैसे ही अगर हम अम्ल डालेंगे तो हमारा उसका जो गंध होगा ना, तीक्ष्ण गंध हो जाएगा, यानी उसका जो गंध होगा ज़्यादा बढ़ जाएगा। और इसके बाद जैसे ही हम उसमें क्षारक डालेंगे उसका रंग गंध जो होगा क्या होगा, नहीं कुछ नहीं होगा गंध, ठीक है। और इसके बाद वैनिला, उसमें अगर जैसे ही अगर हम अम्ल डालेंगे, यह क्या है, वैनिला आपको गंधीय सूचक है। अगर इसमें हम जैसे ही अम्ल डालेंगे तो उसका जो गंध होगा ना यार समान रहेगा, ठीक है, जैसा उसका गंध होता है वैसा ही रहेगा। और जैसे ही हम यहाँ पर क्षारक डालेंगे तो उसका जो गंध होगा ना कुछ नहीं होगा, जैसा है वैसा उसको रहेगा ही रहेगा।
और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अगर लौंग का तेल में जैसे अगर हम अम्ल डालते हैं तो उसका जो गंध होगा क्या होगा, समान होगा। और इसके बाद इसमें भी है कोई गंध नहीं होगा। तो यहाँ तक की बात भी आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। समझते हैं आगे की बातें, और आपको समझ नहीं आती है तो यार वीडियो के नीचे बहुत सारे कमेंट नहीं, बस आपको एक लिख देना है और मैं यहाँ पर बहुत ही आसानी से समझ जाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा जो अगला टॉपिक है वह है अम्ल एवं क्षारकों के रासायनिक गुण। कहने का मतलब यह है कि अगर हम अम्ल एवं क्षारकों के जो रासायनिक गुण हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे कि धातु की अम्ल एवं क्षार के साथ अभिक्रिया। कहने का मतलब यह है कि कोई भी धातु है, जैसे अगर धातु का अगर बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं, और इसको साइज हम छोटा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कोई भी धातु, तो अब हम यहाँ पर समझेंगे क्या कि हमारा जो धातु होता है उसके साथ अम्ल एवं क्षारक को अभिक्रिया कराएंगे, यानी अम्ल क्षारक को मिलाएंगे धातु के साथ तो क्या बनाएगा और क्या नहीं बनाएगा, वही हम समझते हैं इसका रासायनिक गुण, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा अम्ल के साथ धातु की अभिक्रिया, यानी अम्ल जो है उसके साथ हम धातु को मिलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप धातु अगर देखना चाहते हैं तो धातु क्या है हमारा होता है, एक तो होता है धातु, आप देख सकते हैं मैंने धातु का नाम ही यहाँ पर लिख रखा है। जैसे अगर बात करें तो जेड एन और यहाँ पर एफ ई और के और एन ए, ये क्या है तो हमारे ये सब धातु है, जो कि यहाँ पर मैंने धातु का संकेत यूज कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारा अम्ल और धातु, यानी कोई भी अम्ल ले लीजिए, अम्ल और धातु मिलेगा तो हमारा क्या होगा, लवण अथवा एच टू यानी हाइड्रोजन गैस। यानी बस आपको यहाँ पर यह बात ख्याल रखनी है कि अम्ल और अम्ल और धातु जैसे यहाँ पर मिलाएंगे हम तो हमारा जो अगला जो पदार्थ बनेगा वह बनेगा लवण अथवा हाइड्रोजन गैस। तो जैसे अगर हम उदाहरण में देखें तो अम्ल में अगर ले ले उदाहरण, तो अम्ल हमारा क्या है, एच सी एल। तो एच सी एल क्या है, एक हमारा अम्ल है जिसको कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। और इसके बाद जेड एन, जेड एन यानी जिंक, तो जिंक हमारा क्या है, एक धातु है। तो धातु जैसे ही अम्ल और धातु को अभिक्रिया कराएंगे तो यहाँ पर लवण क्या प्राप्त होगा, तो Z N C L two, यानी यहाँ पर यह जो लवण प्राप्त होगा। और इसके बाद प्राप्त होगा एच टू, यानी यहाँ पर प्राप्त होगा गैस भी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखेंगे तो मैंने लिख क्या रखा है और इसको साइज जो है ना बड़ा करता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने लिख रखा है एच सी एल का मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और इसके बाद जेड एन का मतलब क्या, तो जिंक, और इसके बाद Z N C L two का मतलब क्या, जिंक क्लोराइड, और इसके बाद मैंने यहाँ पर एच का मतलब क्या होता है, तो H का मतलब होता है हाइड्रोजन गैस। तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है और आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा। तो इसका हम साइज और बड़ा करते हैं और मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ और यहाँ पर मैं इसको क्लियर करता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप लिखना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। तो आगे की बातों को हम समझते हैं। मैंने तो धातु के साथ देख लिया अभिक्रिया, यानी अम्ल के साथ मैंने धातु को तो अभिक्रिया कराया, तो हमें क्या क्या चीज़ें प्राप्त हुई, तो आप देख सकते हैं हमें प्राप्त हुई लवण और H2 यानी गैस, ठीक है, हाइड्रोजन गैस। तो अब हम समझते हैं कि आखिर अगर हम क्षारक को यहाँ पर देखिएगा, तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो धातु के साथ, सॉरी यहाँ पर देखेंगे तो क्षारक के साथ धातु अभिक्रिया, जैसे हमारा कोई क्षारक है, अगर उसमें हम धातु को अभिक्रिया कराएंगे तो हमारा क्या क्या चीज़ निर्माण होगा, क्या नहीं बनेगा, आप यहाँ पर देखिएगा। तो यहाँ पर मैं आप धातु को दिखलाता हूँ क्षारक के साथ मिला करके कि आखिर यह क्या क्या चीज़ को उत्पन्न करता है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो धातु का नाम मैंने यहाँ पर लिख रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। जेड एन यानी जिंक, एफ यानी लोहा, के पोटेशियम, एन यानी सोडियम, ये सब क्या है आपको धातु है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर है अम्ल यानी क्षारक प्लस धातु, यानी क्षारक और धातु यहाँ पर मिलेंगे तो आपका लवण अथवा एच टू ओ यानी गैस, एच टू यानी ये आपको क्या गैस प्राप्त होंगे। जैसे अगर क्षारक में अगर उदाहरण देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने संतुलित कर रखा है, तो आपको संतुलित करना तो आना होगा ही, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने उदाहरण में क्या रखा है, टू एन ओ एच, यानी इसका जो अगर हिंदी देखें तो यहाँ पर मैंने लिख के रखा है सोडियम हाइड्रोक्साइड। इसका मतलब क्या होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड, यह क्या है, एक क्षारक है। और इसके बाद प्लस जिंक, जिंक क्या है, तो जिंक हमारा धातु है। और इन दोनों को जैसे ही मिलाएंगे तो हमारा जो प्राप्त होगा वो क्या होगा, एन एन ए टू और इसके बाद जेड एन ओ टू और इसके बाद प्राप्त होगा एच टू। यानी कहने का मतलब यह कि अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर मैंने जेड एन का मतलब क्या होता है, जिंक होता है। और इसके बाद यहाँ पर मैंने लिख रखा है एन ए टू और जेड एन ओ टू, यानी इसका मतलब होगा कि सोडियम जिंकेट, इसका मतलब यही होगा। और इसके बाद हमारा एच टू का मतलब क्या, तो हाइड्रोजन गैस। तो ये सब बात आपको काफ़ी ख्याल रखना है। तो आप यहाँ पर समझे या नहीं समझे, कहने का मतलब यह है कि जैसे ही अगर हम क्षारक और धातु मिलाएंगे तो हमारा जो अगला चीज़ जो प्राप्त होगा वो क्या होगा, वो होगा लवण अथवा हाइड्रोजन गैस, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस अब हम जो समझेंगे वह है, आप यहाँ पर देखिएगा, अम्ल एवं क्षारक की धातु कार्बोनेट अथवा सॉरी धातु कार्बोनेट तथा धातु बाइकार्बोनेट, यानी जिसको हम कह सकते हैं बाइकार्बोनेट को हम कह सकते हैं हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। कहने का मतलब यह है कि कोई भी अम्ल है और कोई भी क्षारक है जिसको हम धातु कार्बोनेट, धातु कार्बोनेट क्या होता है, तो धातु के साथ जैसे कोई भी धातु है जिसके साथ आपको कार्बोनेट जुड़ा होगा, यानी कह सकते हैं जैसे धातु अगर आप एग्जांपल देखेंगे तो धातु एन ए है, तो एन ए क्या है, एक आपका सोडियम है, और इसके बाद सी ओ थ्री यानी कार्बोनेट। तो धातु के साथ, धातु के साथ अगर कार्बोनेट जुड़ा होगा तो वह क्या हो जाएगा, धातु कार्बोनेट। और इसके बाद धातु बाइकार्बोनेट, कहने का मतलब आप यहाँ पर देखिएगा तो धातु के साथ आपको क्या होगा, तो बाइकार्बोनेट जुड़ा, बाइकार्बोनेट जुड़ा होगा। जैसे उसको हम और भी नाम से कह सकते हैं, जैसे तो हाइड्रोजन बाइकार्बोनेट, हाइड्रोजन कार्बोनेट हम बोल सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर आप देखिएगा तो यहाँ पर एन ए क्या है, तो एन ए क्या है आपका, तो यह आपको क्या है, यह आपको धातु है, और इसके साथ मिला क्या है, तो हाइड्रोजन भी मिला हुआ है, और इसके बाद सी ओ थ्री मिला हुआ है। तो ये आपको क्या है, तो ये आपको बाइकार्बोनेट यानी कह सकते हैं हाइड्रोजन कार्बोनेट। तो यहाँ पर कोई भी नाम अगर आपको इन दोनों में से अगर आपको याद है तो घबरानी नहीं है। तो अब हम यही समझेंगे कि आ यहाँ पर अम्ल एवं क्षारक की धातु कार्बोनेट अथवा धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया कराएंगे तो ये क्या चीज़ों को उत्पन्न यहाँ पर करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं दिख रहा हूँ कि अम्ल धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। तो यहाँ पर आप देखिए, आपको कठिन है पर आपको बहुत ईजिली समझ में आएगा, ठीक है। तो जरा से इसको और भी साइज छोटा करते हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो लिख क्या रखा है मैंने कि जैसे यहाँ पर आप देखिएगा, ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है कि अम्ल प्लस धातु कार्बोनेट, यानी धातु के साथ आपको क्या होगा, सी ओ थ्री, ठीक है। तो अम्ल प्लस धातु कार्बोनेट जैसे ही यह आपस में मिलेंगे, मिलने का मतलब क्या, तो मिलने का मतलब अभिक्रिया, ये दोनों जैसे ही मिलेंगे वे जो आपका अगला प्राप्त होगा वो क्या होगा, लवण, और इसके बाद सी ओ टू और इसके बाद जल, ठीक है। तो लवण आप समझ रहे हैं, सी ओ टू क्या है, गैस, और जल आप समझ रहे हैं, ठीक है। तो यह भी आपको समझ आ गई होगी। और अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो अम्ल धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया, अभी हम अम्ल को ही अभिक्रिया करा रहे हैं, क्षारक को नहीं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अम्ल धातु बाइकार्बोनेट यानी हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ जैसे ही अभिक्रिया करता है तो आपको क्या चीज़ का निर्माण करता है, तो आप यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अम्ल प्लस धातु बाइकार्बोनेट, ये दोनों जैसे ही आपस में मिलते हैं, अगला जो आपको जो पदार्थ प्राप्त होता है वो क्या होता है, लवण एवं कार्बन डाइऑक्साइड अथवा जल, यानी दोनों क्या होते हैं, सेम ही देते हैं। तो आपको यहाँ पर घबरानी नहीं है, ठीक है। अब हम समझते हैं कि क्षारक जो होता है वो धातु कार्बोनेट अथवा धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करता है या नहीं। तो गाइस आपको यहाँ पर यह बात ख्याल रखनी है कि क्षारक जो होता है ना, वे धातु कार्बोनेट अथवा धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, ठीक है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी, ठीक है।
तो अब हम यहाँ पर समझ सकते हैं, लिखा हुआ है कि अम्ल एवं क्षारक की परस्पर अभिक्रिया। कहने का मतलब यह कि अम्ल एवं क्षारक को एक साथ अभिक्रिया कराएंगे तो वे आपको क्या प्राप्त होंगे। तो आप यहाँ पर देखिएगा, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अम्ल एवं क्षारक, अम्ल एवं क्षारक को जैसे ही एक दूसरे में अभिक्रिया का मतलब क्या, तो एक दूसरे में मिलाना। तो अम्ल और क्षारक जैसे ही एक दूसरे में मिलाएंगे तो आपका जो प्राप्त होगा वो क्या होगा, एक तो प्राप्त होगा लवण। मैंने आपको बताया भी था कि अम्ल क्षारक मिलकर क्या बनाते हैं, तो लवण बनाते हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से मैंने लिख रखा है कि अम्ल प्लस क्षारक जब मिलेंगे तो आपको लवण प्लस जल यहाँ पर प्राप्त होंगे। जैसे अगर बात करें तो अम्ल में मैंने ले रखा है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और इसके बाद NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये सब जब दोनों, ये सब क्या है, क्षारक है और एक अम्ल है, ये अम्ल है और ये क्षारक है, ये दोनों जैसे ही मिलेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं NaCl यानी लवण का, यानी कह सकते हैं नमक जो हमारा घरों में उपयोग करने वाला होता है वो आपको साधारण नमक प्राप्त हो जाता है। और इसके बाद H2O यानी कह सकते हैं जल यहाँ पर प्राप्त होता है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर अब हम समझते हैं आखिर अगला जो टॉपिक है वह है उदासीनीकरण अभिक्रिया। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, उदासीनीकरण अभिक्रिया बहुत ईजी है कि जब अम्ल एवं क्षारक को परस्पर यानी एक दूसरे के साथ अभिक्रिया कराएंगे तो एक दूसरे को यह क्या कर देंगे, अपने आप को यह समाप्त करके आपको लवण अथवा जल निर्माण कर देंगे। तो इस प्रकार के अभिक्रिया को हम क्या कहेंगे, उदासीनीकरण अभिक्रिया। कहने का मतलब यह है कि गाइस जैसे ही अम्ल अथवा क्षारक मिलेंगे तो आपका जो अगला प्राप्त जो पदार्थ आएगा वो क्या आएगा, लवण अथवा जल आएगा। तो ये दोनों, यह जो अभिक्रिया यह होगा ये क्या होगा, उदासीनीकरण अभिक्रिया होगा। आप नहीं समझे, जरा से इसको हम साफ करते हैं ना। कहने का मतलब यह है कि आप यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अम्ल भी मिला और क्षारक भी मिला, तो अम्ल क्षारक जब मिले तो यहाँ पर लवण अथवा जल यहाँ पर प्राप्त हुआ। तो ये जो अभिक्रिया यहाँ पर हुआ ये क्या है, यही तो है आपको क्या, उदासीनीकरण अभिक्रिया। बस आपको ये बात सीधे माइंड में फिट रखनी है कि गाइस जब अम्ल और क्षारक मिलेंगे तो वो आपको उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाएंगे, ठीक है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इसको परिभाषा लिखना चाहते हैं तो यार यहाँ पर लिख लेना, ठीक है, वीडियो को रोककर यार लिखना, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिख क्या रखा है मैंने कि अम्ल के साथ अम्ल के साथ धात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया। कहने का मतलब यह कि अम्ल के साथ धात्विक ऑक्साइड, धात्विक ऑक्साइड यानी धातु के साथ ऑक्सीजन मिला हो तो उसको हम क्या कहेंगे, धात्विक ऑक्साइड, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं अम्ल के साथ धात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया, यानी अम्ल के साथ अगर धात्विक ऑक्साइड को अगर हम इसमें मिलाएंगे तो क्या चीज़ का निर्माण होगा। तो जैसे अगर आप धात्विक ऑक्साइड को देखना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं कॉपर, कॉपर क्या है तो एक धातु है, और धातु में जैसे ऑक्सीजन मिल गया तो यह हमारा क्या होगा, तो यह हो गया धात्विक ऑक्साइड। जैसे आप यहाँ पर एम जी ओ के देख सकते हैं, ये क्या है, एक धात्विक ऑक्साइड हो गया। क्यों? क्योंकि यार यहाँ पर ना ओ जुड़ गया, यानी ऑक्सीजन यहाँ पर जुड़ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख रखा है कि धात्विक ऑक्साइड प्लस अम्ल, यानी धात्विक ऑक्साइड और प्लस अम्ल मिलाएंगे यानी अभिक्रिया कराएंगे तो आपका जो अगला प्राप्त होगा वो होगा लवण अथवा जल, ठीक है। उदाहरण में मैंने धात्विक ऑक्साइड क्या ले रखा है, तो धात्विक ऑक्साइड को मैंने ले रखा है सी यू ओ यानी कॉपर ऑक्साइड, और इसके बाद प्लस करके आप देख सकते हैं H two H C L यानी हाइड्रोक्लोरिक, यह क्या है तो अम्ल है। इन दोनों को जैसे अभिक्रिया कराते हैं तो आपका जो नमक प्राप्त होता है यानी जो salt प्राप्त होता है यानी जो लवण प्राप्त होता है वो होता है सी यू सी एल यानी कॉपर क्लोराइड, या आपका नमक प्राप्त होता है, और इसके बाद प्राप्त होता है आपको जल, ठीक है। तो यहाँ पर और भी ये बात है कि हम धात्विक ऑक्साइड को ना, इसका प्रकृति आपका क्षारक होता है, तो हम इसको क्षारक भी, धात्विक ऑक्साइड को हम यहाँ पर क्षारक कह सकते हैं, ठीक है। तो यह भी बात आपको ख्याल रखनी है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगला जो नीचे पॉइंट है वह क्या है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि कॉपर क्लोराइड के बनने से यहाँ पर विलयन का जो रंग होता है ना वो आपको नीला होता है। तो गाइस यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो प्रिय छात्रों मैंने अब यहाँ पर देख लिया है, तो आइए साथियों अब हम समझते हैं क्षारक के साथ अधात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, यानी क्षारक के साथ अधात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया, यानी क्षारक कोई है और उसके साथ हम अधातु की उसमें साथ ऑक्सीजन मिला होगा और उसको हम अभिक्रिया कराएंगे। जैसे अगर अधात्विक ऑक्साइड देखना चाहते हैं तो जैसे सी ओ टू, कहने का मतलब है कार्बन जो हमारा है वह क्या है, तो यह हमारा क्या है, अधातु है, और जैसे ही इसमें हमारा ऑक्सीजन मिल गया तो वह क्या हो गया, अधात्विक ऑक्साइड। क्लियर। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने जो अभिक्रिया कराया है वो बहुत ही आसान है। तो जैसे ही मैं क्षारक और अधात्विक ऑक्साइड को अभिक्रिया यहाँ पर कराया तो आपका जो अगला चीज प्राप्त होगा क्या होगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लवण अथवा जल प्राप्त होगा।
तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी, यानी क्षारक और अधात्विक ऑक्साइड को जैसे यहाँ पर मिलाएंगे तो अगला जो आपको प्राप्त होगा वो लवण प्राप्त होगा और अगला क्या होगा, जल होगा। तो मैंने यहाँ पर देख, मैंने लिख क्या रखा है, तो क्षारक में आप यहाँ पर देख सकते हैं सी ए ओ एच टू, यह क्या है, एक क्षारक है, यानी इसका कहने का मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या है, यह आपको क्षारक है। यहाँ पर मैंने हिंदी भी लिख दिया है। और इसके बाद प्लस सी ओ टू यानी अधात्विक ऑक्साइड, जैसे ही इन दोनों को यहाँ पर मिलाएंगे तो आपका जो अगला प्राप्त होगा क्या होगा, सी ए सी ओ थ्री, यानी आप देख सकते हैं आप इजीली कि कैल्शियम कार्बोनेट, ये आपको क्या है, लवण है। और इसके बाद है एच टू, अलग अलग प्रकार के लवण होते हैं, तो यहाँ पर अलग अलग प्रकार के लवण यहाँ पर प्राप्त होते हैं। तो साधारण नमक जो हमारा होता है एन ए सी एल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही क्षारक प्लस अधात्विक ऑक्साइड को मिलाया तो आपको लवण अथवा जल प्राप्त हुआ। तो यहाँ पर इजीली आप समझ सकते हैं। तो सी ओ टू का मतलब क्या, तो यहाँ पर देख सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, और सी ए सी ओ थ्री का मतलब कैल्शियम कार्बोनेट, और एच टू का मतलब क्या, तो जल, ठीक है। तो इसको अगर आप लिखना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से लिखिएगा। तो यहाँ पर आप लिख लीजिए, ओहो दुनिया से चली गई, तो यहाँ पर आप लिख लीजिए और हम समझते हैं आगे की बातें। हाँ गाइस, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यार लिखा हुआ है कि जलीय विलयन में अम्ल तथा क्षारक क्या उत्पन्न करते हैं। जी हाँ गाइस, हमारा जो अम्ल एवं क्षारक होते हैं वे आपको जलीय विलयन में क्या उत्पन्न करते हैं, आप यहाँ पर देखिएगा। वैसे तो बेसिकली हमारा उनचास मिनट हो चुका है, बट यहाँ पर मैं एक घंटा में समाप्त करने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जलीय विलयन में अम्ल अथवा क्षारक क्या उत्पन्न करते हैं, यानी जलीय विलयन है और उसमें अम्ल डालेंगे तो क्या उत्पन्न करते हैं। तो मैंने पीछे भी यार बता रखा था, यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर मैंने अम्ल को पहले डाला, यानी जल की उपस्थिति में हमारा जो अम्ल होते हैं ना वो क्या देते हैं, तो हाइड्रोजन प्लस आयन, हाइड्रोजन यानी जमा वाली आयन यानी प्लस आयन, यानी जिसको कह सकते हैं धन आयन देते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, और यहाँ पर इजीली यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आगे क्या है, तो हाइड्रोजन प्लस आयन तब अस्थिर होता है जब इस रूप में होता है। तो यहाँ पर एच थ्री ए से इस तरह से लिखा गया, एच थ्री ओ यहाँ पर इस तरह से प्लस लिखा गया। तो हमारा जो यहाँ पर आय हाइड्रोजन प्लस आयन जो होता है ना, इस रूप में क्या होता है, स्थिर होता है। तो इस स्थिर में इसका जो नाम होगा वह क्या होगा, तो हाइड्रोनियम आयन इसको हम कहेंगे, ठीक है। तो इस रूप में ये पाए जाते हैं। हमारा जो हाइड्रोजन प्लस आयन होते हैं इस रूप में भी आपको पाए होते हैं, यानी इस रूप में ये आपको अस्थायी नजर मिलेंगे, ठीक है। और इसके बाद आता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं क्षारक, और क्षारक जो होता है वो जल की उपस्थिति में क्या देता है, तो वो आपको हाइड्रोजन सॉरी हाइड्रोक्साइड ऋण आयन यानी घाटा वाली आयन आपको यहाँ पर यानी माइनस वाली आयन यहाँ पर यह देती है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें।
तो गाइस यहाँ पर अगला जो टॉपिक है आप देख सकते हैं कि जल के साथ अम्ल एवं क्षारक को मिलाएंगे तो आपको ना यार वहां पर सावधानियां रखनी है। क्या क्या सावधानियां हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आप यहाँ पर देखिएगा कि हमेशा अम्ल एवं क्षारक को जल में धीरे धीरे मिलाएं। अगर कोई भी अम्ल और क्षारक है, अगर आपको जल में मिलाना है तो आपको वहां पर धीरे धीरे मिलाना होगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो प्रक्रिया होता है ना बहुत ही ऊष्माक्षेपी होता है। ऊष्माक्षेपी कहने का मतलब यह है कि उसमें बहुत सारा ऊष्मा आपको प्राप्त होगा, तो उससे ये होगा कि आपको ना जल जाएगा कहीं पर, आपको बहुत सारा दिक्कत आएगी। और इसलिए कांच के टब लगातार हिलाते रहना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि एक टब है, ठीक है, यहाँ पर कोई टब है और इस टब में मैंने अम्ल और क्षारक को मिला दिया, तो अम्ल क्षारक को मिला दिया तो मिलाने के बाद यह क्या होगा, यह बहुत ही ऊष्माक्षेपी होगा। तो इसको अगर हिलाते रहेंगे तो हमारा क्या होगा ना, उष्मा इसमें से कम उत्पन्न होगा, नहीं तो अगर नहीं हिलाएंगे तो हमारा ऊष्माक्षेपी ज़्यादा होगा और कहीं पे हमें जल जाएगी। यानी इसमें से जैसे यहाँ पर कांच के टब में से जैसे ही बुलबुले निकलेंगे वे हमारे शरीर को क्या कर देंगे, जला देंगे। तो इसलिए कांच के टब को लगातार हिलाते रहना चाहिए। तो ये सब आपके सावधानियाँ हैं। यानी अगर आसानी से देखा जाए तो इससे हमें दूर रहना ही क्या होता है, बेहतर होता है। और इसको करना भी है तो आप यहाँ पर शिक्षकों के निगरानी में कर सकते हैं। तो ये सब सावधानियां हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि जैसे ही हम अगर जल और अम्ल, जल के साथ जैसे ही अम्ल और क्षारक मिलाते हैं तो आपको ना यार शिक्षक के सामने ही ये सब करनी चाहिए, जिससे ये होगा कि आपको नुकसान भी नहीं होगा और आसानी से सब चीज़ हो जाएगी, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगला जो टॉपिक है आप यहाँ पर देख सकते हैं, इजीली मैंने समझा के रखा है और इसको जरा सा साइज में छोटा करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि अम्लों एवं क्षारकों की प्रबलता। प्रबलता कहने का मतलब ताकतवर और दुर्बलता कहने का मतलब कमजोर। तो अम्ल एवं क्षारकों की दुर्बलता एवं प्रबलता को यहाँ पर हम समझते हैं। तो बस आपको यहाँ पर यह ख्याल रखनी है कि लिखा क्या हुआ है कि किसी क्षारक या, और यहाँ पर पेन क्यों नहीं, हाँ तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि किसी क्षारक या अम्ल की प्रबलता उसके द्वारा हाइड्रोजन प्लस आयन अथवा हाइड्रोक्साइड ऋण आयन की सांद्रता पर ही निर्भर करता है। कहने का मतलब यह कि अगर हाइड्रोजन प्लस आयन देगा तो वह क्या होगा, प्रबलता होगा, यानी वह क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा मजबूत होगा, हार्ड होगा। और इसके बाद हाइड्रोक्साइड ऋण आयन देगा तो इसका मतलब वह होगा, क्या होगा, दुर्बलता होगा, यानी वह कमजोर होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि अम्ल एवं क्षारकों की प्रबलता और दुर्बलता एक सार्वभौमिक या कह सकते हैं सार्वत्रिक सूचक द्वारा ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यह भी बात आपको ख्याल रखनी है कि अम्ल एवं क्षारकों की जो प्रबलता यानी उसका जो जो हार्ड है यानी उसका ताकतवर एवं दुर्बलता यानी कमजोर, उसको हम सार्वभौमिक या कह सकते हैं सार्वत्रिक सूचक द्वारा हम इसको ज्ञात करते हैं, या इसे हम पीएच पत्र भी कहते हैं, यानी पीएच पेपर भी हम इसको कहते हैं।
ठीक है। तो अब यहाँ पर बात यह आती है कि यार सार्वभौमिक या और सार्वत्रिक सूचक ये होता क्या है। तो यहाँ पर मैंने नीचे परिभाषा को लिख रखा है, आप यहाँ पर हम अब समझते हैं कि आखिर यह सार्वभौमिक सूचक अथवा सार्वत्रिक सूचक होता है क्या है। तो दोनों का मतलब सेम ही होता है, तो आपको घबरानी नहीं है। तो इसका जो डिफिनेशन है कुछ इस प्रकार के आप देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह अनेक सूचकों का क्या होता है, मिश्रण होता है, ठीक है। और यह सूचकों, यह सूचक किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की विभिन्न सांद्रता को विभिन्न रंगों में प्रदर्शित करता है। यानी अगर कम यहाँ पर अगर हाइड्रोजन आयन होगी तो आपको अलग रंग दे देगा, अगर आपको हाइड्रोजन आयन ज़्यादा मात्रा में होगी तो वहाँ पर रंग दूसरा प्रदर्शित कर देगा। तो ये होता है आपको सार्वभौमिक सूचक और सार्वत्रिक सूचक, ये दोनों का मतलब एक ही होता है, या हम इसको कह सकते हैं पीएच पत्र, ठीक है। तो अब हम समझते हैं कि आखिर यह पीएच स्केल होता क्या है। तो गाइस यहाँ पर आ गई है आपकी बात पीएच स्केल पर, और यहाँ पे यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए। तो पीएच स्केल होता क्या है, तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं परिभाषा कि कोई भी विलयन में उपस्थिति हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक स्केल विकसित यानी एक स्केल बनाया जाता है, एक स्केल तैयार किया जाता है जिसे हम कहते हैं पीएच स्केल। ये इससे क्या होता है कि अम्लीय और क्षारीय को भी देखा जा सकता है। कहने का मतलब यह है कि किसी भी चीज़ का विलयन होगा तो उसमें हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक स्केल बनाया जाता है जिसको ही हम कहते हैं पीएच स्केल। तो अगर आप पीएच स्केल जो हमारा होता है यहाँ पर इस तरह का होता है, और इसको जरा सा हम बनाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर एक लिखा होता है और यहाँ पर चौदह लिखा होता है, और इसके बीच में यहाँ पर सात लिखा होता है, और इसके बाद आप समझ रहे हैं यहाँ पर क्या होगा, एक दो तीन चार ऐसे होंगे। तो गाइस यहाँ पर इधर का जो साइड में जो जितने भी होते हैं वो क्या होते हैं, अम्ल होते हैं। और यहाँ पर आप कॉर्नर पर देखने का प्रयास कीजिए कि इस तरह से आपको पीएच स्केल होते हैं। यानी अगर सात से अगर कम होगा तो हम वैसे अगर स्केल पर आपका अगर पीएच मान अगर सात से कम होगा तो क्या होता है ना कि यार यहाँ पर आपको अम्लीय हो जाता है वहाँ का विलयन, यानी वहाँ का जो विलयन होगा क्या होगा, अम्लीय होगा। और यहाँ पर जैसे ही सात होगा तो सात पर जो हमारा विलयन होगा ना, वहाँ के विलयन क्या होगा, उदासीन विलयन होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके बाद अगर सात से ज़्यादा होगा तो इसको हम क्या कहेंगे, क्षारीय विलयन कहेंगे। तो यह भी बात आपको ख्याल रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर यह भी बात बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ गई होगी। तो गाइस यहाँ पर आपको यह बात ख्याल रखनी है कि यार जिसका पीएच मान सात से यानी सात के बराबर होगा उसको हम उदासीन कहेंगे, और जिसका यहाँ पर सात से कम होगा उसको हम अम्लीय कहेंगे, और यानी जिसका सात से ज़्यादा होगा उसको हम क्या कहेंगे, तो क्षारीय कहेंगे, ठीक है।
अब हम समझते हैं दैनिक जीवन में पीएच का महत्व, यानी दैनिक जीवन यानी कहने का मतलब रोज रोज का, यानी दैनिक जीवन में क्या हो रहा है रोज रोज में, उसका महत्व हम बताते हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारा जो शरीर का जो पीएच मान होता है वो सात से लेकर के सात पॉइंट आठ पीएच मान होता है, ठीक है। यानी हमारा शरीर का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, सात से लेकर के सात पॉइंट आठ तक इसका पीएच मान होता है, ठीक है। और इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो अगला जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि वर्षा के जल का पीएच मान क्या होता है, पाँच पॉइंट छः से क्या होता है, कम हो जाता है। तो इसलिए इसको हम कहेंगे अम्लीय वर्षा। क्यों? क्योंकि सात से कम क्या होता है, तो सात से कम अम्ल होता है, तो इसलिए आपको यानी सात से कम क्या है, पाँच पॉइंट छः, तो यह क्या है, एक अम्लीय वर्षा आपको कहलाएगी, ठीक है। तो वर्षा जल का अगर मान, अगर पीएच मान अगर पाँच पॉइंट छः है तो उसको हम क्या कहेंगे, तो कहेंगे अम्लीय वर्षा कहेंगे। क्यों? क्योंकि सात से कम क्या होता है, तो अम्ल होता है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो मुंह का जो पीएच मान होता है वो आपको क्या होता है, पाँच पॉइंट पाँच से कम होता है। अगर पाँच पॉइंट पाँच से अगर हमारा मुंह में जो पीएच मान अगर कम होगा तो हमारा जो दांत होगा ना वहाँ पर क्षय होने लगेगा। क्षय कहने का मतलब बर्बाद होने लगेगा, सड़ने लगेगा। तो आपको यहाँ पर ख्याल रखना है। इसका जो अगर सिंपल सा अगर बात करें तो दांत को बर्बाद होने से बचाया जा सकता है, बस आपको उसको ना साफ करना बहुत ज़रूरी होगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आपको ये भी बात आ गया कि हमारा जो मुंह का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, तो पाँच पॉइंट पाँच से क्या होता है, कम होता है, ठीक है। और इसके बाद आता है मधुमक्खी का डंक। तो मधुमक्खी का डंक में एक अम्ल होता है जिसको हम कहते हैं मैथेनोइक अम्ल, यहाँ पर यह छोड़ता है, जिसके कारण हमें जलन एवं दर्द होता है। कहने का मतलब यह है कि मधुमक्खी का जो डंक होता है ना, अगर कहीं पर मार दे तो यार क्या होगा ना कि हमें जलन होगा और दर्द होगा, ठीक है। और इसके बाद है कि अच्छी उपज के लिए हमें एक विशिष्ट पीएच की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो आइए दोस्तों अब हम समझ लेते हैं यहाँ पर आगे की बात है कि लवण में अब हम समझ लेते हैं कि अम्ल और क्षारक मिलेगा तो आपको क्या होगा। मैंने बताया भी था कि लवण अथवा जल यहाँ पर निर्माण होगा। तो अम्ल में जैसे मैंने ले लिया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और एन हमने क्षारक में ले लिया क्या, एन ए ओ एच, यानी कह सकते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड। और इसके बाद मैंने यहाँ पर ये जब दोनों मिलेंगे तो यहाँ पर जो आपको, आपको अगला जो प्राप्त होगा एन ए सी एल यानी लवण प्राप्त होगा और इसके बाद जल यानी एच टू ओ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक एक चीज़ों को यहाँ पर मैंने हिंदी लिख दिया है कि एच सी एल का मतलब क्या होता है हाइड्रोक्लोरिक, और एन ए ओ एच का मतलब क्या होता है तो सोडियम हाइड्रोक्साइड। और इसके बाद मैंने लिख दिया है एन ए सी एल का मतलब सोडियम क्लोराइड, और एच टू ओ का मतलब तो आपको पता ही है कि यह क्या होता है, जल होता है, ठीक है। तो ये सब क्या है, तो हमारा जो आपके यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ जब हमारा अम्ल और क्षारक मिलते हैं तो इस टाइप के यहाँ पर लवण प्राप्त होते हैं। तो और भी सारे हमारे पास लवण है, जैसे आप देख सकते हैं सी ए सी एल टू, यह क्या है कैल्शियम क्लोराइड, ये आपको नमक ही होता है। और जो हमारा जो उपयोग में होता है वो होता है हमारा साधारण नमक जिसको कहते हैं एन ए सी एल, ठीक है।
तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आगे है कि सी यू एस ओ फोर यानी कॉपर सल्फेट, ये भी क्या है, एक हमारा नमक होता है, ठीक है। और इसके बाद आता है यहाँ पर के सी एल यानी पोटेशियम क्लोराइड, ये क्या है, ये आपका नमक ही है, ठीक है। तो लवण आपको समझ आ गई होगी। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है कि लवणों से रसायनों का निर्माण किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, हमारा जो salt होता है उससे रसायनों का निर्माण किया जाता है। जैसे अगर बात करें तो पहला सोडियम, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और इसके बाद बात करें तो विरंजक चूर्ण, और इसके बाद बात करें तो बेकिंग सोडा। यह क्या होता है, ये सब आपको लवणों से क्या होता है, ये सब रसायनों प्राप्त किए जाते हैं, निर्माण किए जाते हैं। और एक होता है धोने का सोडा, और एक होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसको हम कह सकते हैं पी ओ पी यानी पॉप हम इसको कह सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर ये सब क्या है, रसायनों से यहाँ पर प्राप्त, लवणों से प्राप्त किए जाते हैं। तो ये सब का बारे में बारी बारी से अब हम समझते हैं, ठीक है। तो अब हम समझते हैं सबसे पहले कि सोडियम हाइड्रोक्साइड यह आखिर होता क्या है। तो यहाँ पर इजीली आप समझिएगा, बहुत ही बारीकी से मैंने समझा रखा है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसका जो हमारा सूत्र होता है क्या होता है, एन ए ओ एच यहाँ पर होता है। और इसका निर्माण कैसे होता है, तो सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में अगर विद्युत धारा प्रवाहित करें तो यह हमारा वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पर उत्पन्न करता है। कहने का मतलब यह है कि आप जैसे यहाँ पर देखेंगे तो लिख क्या रखा है मैंने कि सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन, सोडियम क्लोराइड के जो जलीय विलयन है और इसमें विद्युत धारा जैसे ही हम वहाँ पर प्रभाव करेंगे तो हमारा वियोजित यानी टूट जाएगा और सोडियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पर उत्पन्न होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने लिख क्या रखा है, सोडियम क्लोराइड। तो एन ए सी एल का मतलब क्या होता है, तो सोडियम क्लोराइड। और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जलीय विलयन, जिसको हम कहते हैं एच टू ओ यानी टू एच टू यहाँ पर मैंने लिखा है। तो ये सब दोनों जैसे यहाँ पर आपको जलीय विलयन में विद्युत धारा के द्वारा इस पर तोड़ा जाएगा यानी वियोजित करेंगे तो यहाँ पर जो आपको प्राप्त होगा टू एन ए ओ एच यानी कह सकते हैं आप यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड, और यहाँ पर प्लस में क्या प्राप्त होगा सी एल यानी कह सकते हैं सी एल का मतलब क्या होता है, तो क्लोरीन आपको एक गैस होता है। और इसके बाद हमारा आता है एच टू यानी यह आपको क्या है, हाइड्रोजन गैस। तो ये सब आपको प्राप्त होंगे। तो यह तो आपको पता हो गया कि सोडियम क्लोराइड आपको निर्माण कैसे होता है। अब इसका हम समझ लेते हैं इसका उपयोग। तो अब हम इसका उपयोग समझ लेते हैं, ठीक है। तो इसका अब हम उपयोग देखते हैं। तो सी एल हमारा क्या होता है, यह हमें स्वच्छता अमर बनाने में क्या होती है, हमें सहायता करती है। और हमारा जो हाइड्रोजन गैस होता है यह आपको क्या करता है, यह हमें ईंधन के रूप में काम आती है। और इसके बाद हमारा एन ए ओ एच यानी यह क्या होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, यह क्या करता है कि ग्रीज यानी कह सकते हैं ग्रीस हटाने में यानी साबुन एवं कागज बनाने में भी यह क्या करता है, सहायता करता है। तो हमारा ये क्या होता है ना, सहायता करता है ग्रीस हटाने। जैसे गाड़ी वगैरह में अगर ग्रीस लग जाए, ग्रीस से लग जाता है तो आपको वहाँ पर हटाने में यह क्या करता है, साफ करने में सहायता करता है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो आप इसको जरा सा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आपको तो मैंने समझा रखा, आप समझते हैं अगला बात है।
तो अगला जो हमारा वह है विरंजक चूर्ण। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख रखा है विरंजक चूर्ण, और विरंजक चूर्ण का जो हमारा सूत्र होता है वो होता है C A O C L two यानी कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ये आपका होता है इसका सूत्र। और इसका निर्माण कैसे होता है, तो शुष्क बुझे हुए चूने, शुष्क बुझे हुए चूने जिसका हम इसका जो सूत्र होता है सी ए और ओ एच टू, ये होता है आपका सूत्र। पर क्लोरीन की क्रिया से हमारा विरंजक चूर्ण प्राप्त होता है, यानी शुष्क बुझे हुए चूने अथवा यहाँ यानी आप देख सकते हैं सी ए यानी क्या कैल्शियम ओ एच हाइड्रोक्साइड, जैसे ही यहाँ पर अगर क्लोरीन के साथ मिलाएंगे यानी क्रिया कराएंगे तो हमारा जो प्राप्त होगा क्या होगा, विरंजक चूर्ण होगा, यानी इससे आपको निर्माण होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिख रखा है C A O H two plus C L two, यानी जैसे हम यहाँ पर मिलाएंगे तो हमारा जो प्राप्त होगा क्या होगा, C A O C L two, यहाँ पर यह प्राप्त होगा और इसके बाद प्राप्त होगा एच टू ओ। तो यह हमारा क्या होगा, यहाँ पर प्राप्त होगा। तो क्या क्या मिलकर हमारा विरंजक चूर्ण बना है, बना यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं शुष्क बुझे हुए चूने, और इसके बाद आप बात कर सकते हैं क्लोरीन, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों मिले तो यहाँ पर विरंजक चूर्ण का यहाँ पर निर्माण हुआ। अब हम इसका देख लेते हैं उपयोग, ठीक है। तो इसका जो उपयोग होता है आप यहाँ पर देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर इसका जो उपयोग होता है आप यहाँ पर देखिएगा, तो उपयोग में इसका क्या होता है आप यहाँ पर जरा सा, हाँ, तो इसका उपयोग क्या होता है कि वस्त्र उद्योग में जहाँ पर वस्त्र बनता है उसमें क्या होता है कि कपड़े पर गंदे चीज़ लग जाते हैं, तो वहाँ पर अगर कपड़े में चीज़ गंदे चीज़ लग जाते हैं तो क्या करते हैं ना कि आपको विरंजक चूर्ण की सहायता से उसको साफ करते हैं, तो बहुत ही आसानी से यहाँ पर साफ हो जाता है। तो विरंजक चूर्ण का उपयोग हम यहाँ पर क्या करेंगे, कपड़े साफ करने के लिए यहाँ पर किया जाता है। तो यह भी बात आपको ख्याल रखना है। और इसके बाद कागज़ की फैक्ट्री में लकड़ी को पीसकर विरंजक चूर्ण भी मिलाकर यहाँ पर कागज़ बना दिया जाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि लकड़ी के टुकड़ों को जब हम पीसते हैं तो वो बहुत ही महीन हो जाता है, और महीन में जैसे ही हम विरंजक चूर्ण मिलाते हैं तो वो आपको आ, मतलब कह सकते हैं उजला चूर्ण वहाँ पर प्राप्त हो जाता है। यानी आप समझ सकते हैं इजीली यहाँ पर हमारा जो फैक्ट्री में जो हमारा जो लकड़ी होता है वह पिसाकर कैसा हो जाता है, उजला वहाँ पर लाल होता है, और जैसे विरंजक चूर्ण मिलाते हैं तो वो आपको कागज़ की तरह उजला हो जाता है। तो चूर्ण मिलाकर हमें कागज़ भी वहाँ पर बनाया जाता है। और इसके बाद हमें जो विरंजक चूर्ण का जो उपयोग होता है वह होता है, यहाँ पर देख सकते हैं कि पीने को पानी में रोगाणुनाशक के रूप में विरंजक चूर्ण का उपयोग। कहने का मतलब है अगर पीने के पानी में गंदा हो गया हो तो उसमें हम विरंजक चूर्ण मिला करके साफ कर लेंगे और आसानी से उसको उपयोग कर लेंगे, ठीक है।
अगला जो हमारा आता है रसायन, लवणों से निर्माण रसायन जो आता है, अगला आता है बेकिंग सोडा। यहाँ पर देख सकते हैं बेकिंग सोडा, जो कि इसका जो रासायनिक सूत्र होता है N A H C O three C O three यानी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये आपका होता है। और इसका निर्माण क्या क्या से होता है तो आप देख सकते हैं N A C L, C O two और एच टू और प्लस एन एच थ्री से आपको ये सब मिल करके आपको यहाँ पर निर्माण क्या करते हैं तो N H four C L और इसके बाद होता है N A H C O three यानी यहाँ पर यह क्या है तो बेकिंग सोडा यहाँ पर है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एन ए सी एल यानी नमक और सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू यानी जल और एन एच थ्री यानी अमोनिया। और यहाँ पर देख सकते हैं इजीली ये सब जब मिलेंगे तो आपको जो प्राप्त होगा वो क्या होगा, इजीली आप देख सकते हैं आपको N H four C L यानी अमोनियम क्लोराइड। और यहाँ पर अगला क्या है यह, तो यह आपको बेकिंग सोडा है। तो ये सब आपको यहाँ पर प्राप्त होंगे, ठीक है। तो अब इसका अब हम समझते हैं यहाँ पर खाना पकाते समय गर्म करने पर, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमारा जो ये बेकिंग सोडा जो होता है, जैसे ही अगर हम इसको गर्म करेंगे तो हमारा जो अगला चीज़ प्राप्त होगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं N A two C O three यानी कहने का मतलब सोडियम कार्बोनेट यहाँ पर प्राप्त होगा जैसे हम उसको गर्म करेंगे तो, ठीक है। अगर खाना में डालेंगे और उसको गर्म करेंगे तो आपको जो प्राप्त होगा सोडियम कार्बोनेट होगा, और इसके बाद प्राप्त होगा आपको एच टू ओ यानी कह सकते हैं जल भी, और इसके बाद प्राप्त होगा सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड। जैसा कि आप सबको पता है कि जैसे ही हम बेकिंग सोडा को अगर खाना में उपयोग करते हैं तो जैसे अगर आप समझे तो हमारा जो पकौड़े होते हैं, पकौड़े में जैसे ही हम बेकिंग सोडा डालते हैं तो हमारे जो पकौड़े होते हैं वे फूल जाते हैं। फूल जाने कहने का मतलब उसमें हमारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है, तो वे आपको क्या कर देता है, खाना को फुला देता है, ठीक है। तो यह था हमारा लवणों से आप निर्माण रासायनिक पदार्थ तीसरा। अब हम समझते हैं कि चौथा पदार्थ है जो कि लवणों से निर्माण क्या है। और हाँ गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं उपयोग क्या क्या है। तो यहाँ पर इसका उपयोग देख सकते हैं। तो उपयोग है कि बेकिंग पाउडर बनाने के, यहाँ पर देख सकते हैं बेकिंग सोडा प्लस टार्टरिक अम्ल। कहने का मतलब है कि बेकिंग पाउडर बनाना होगा जब, तो हम बेकिंग सोडा प्लस टार्टरिक अम्ल जब मिलाएंगे तो हमारा बेकिंग पाउडर यहाँ पर बन जाएगा। तो हम बेकिंग पाउडर बनाने में भी उपयोग करते हैं, ठीक है। बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में बहुत अंतर है। तो यहाँ पर बेकिंग पाउडर अगर हमें बनाना होगा तो बेकिंग सोडा और टार्टरिक अम्ल मिला देंगे तो हमारा जो बन जाएगा क्या हो जाएगा, तो बेकिंग पाउडर यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि जब हमें एसिडिटी होती है तो उसमें भी हमें उपयोग कर सकता है क्या, ये हमारा जो होता है ये ना बेकिंग सोडा जो होता है हमें, ये हमारी सहायता करता है, यानी एसिडिटी होता है तो उसमें हम उपयोग करते हैं। और इसके बाद होता है अग्निशामक में भी इस्तेमाल किया जाता है, यानी जो आग बुझाने वाला जो यंत्र होता है उसमें भी हमारा यह क्या होता है, उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो चलिए अगला हम समझते हैं, अगला जो है आपका वो चौथा है, वो क्या है, तो चौथा आपका क्या है, तो चौथा आपको लवणों से निर्माण रासायनिक पदार्थ चौथा यह है धोने का सोडा। आप इजीली समझ सकते हैं धोने का सोडा। इसका जो रासायनिक सूत्र होता है क्या होता है, N A two C O three और इंटू टेन एच टू ओ, यानी अगर आप इसको समझेंगे तो हमारा क्या है, धोने का सोडा है, ठीक है। यानी आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी एन ए का मतलब सोडियम और सी ओ थ्री का मतलब कार्बोनेट और टेन एच टू का मतलब यानी आप हाइड्रोजन का दस अणु और एच टू का मतलब आपको जल होता है। ये सब मिल करके आपको क्या बनाते हैं, ये आपको धोने का सोडा का क्या यह सूत्र है। तो इसका जो निर्माण होता है आप यहाँ पर देख सकते हैं, लिखा हुआ है कि सोडियम कार्बोनेट के पुनः क्रिस्टलीकरण से धोना के सोडा यहाँ पर प्राप्त किया जाता है। कहने का मतलब यह है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको उदाहरण से समझ आएगी कि N A two C O three यानी सोडियम कार्बोनेट जैसे ही यहाँ पर प्लस टेन एच टू ओ को मिलाएंगे, यानी दोबारा से यहाँ पर क्रिस्टलीकरण यहाँ पर करेंगे, तो आपका जो प्राप्त होगा वह क्या होगा, N A two C O three into ten H two O. यहाँ पर यह आपको धोने का सोडा यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर यह भी बात बहुत ही आसानी से आ गई होगी, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर इसका अगर आप उपयोग देखेंगे तो आपको यहाँ पर समझ आ जाएगी। तो इसका जो उपयोग है कि कांच हमारा जो होता है ना, कांच, साबुन एवं कागज के उद्योगों में सफाई करने के लिए होता है। कहने का मतलब है कांच उसको से साफ कर सकते हैं और साबुन जो हमारा होता है एवं कागज़ के जो फैक्ट्री होता है उसमें हमारा धोने का सोडा उपयोग किया जाता है, क्योंकि इससे हम किसी भी चीज़ को अच्छा से साफ कर सकते हैं, ठीक है। और आप घरों में भी सफाई करने के लिए आप देख सकते हैं, इसका ही हम उपयोग करते हैं। और इसके बाद आता है जल की अस्थायी कठोरता को हटाने के लिए भी हम यहाँ पर धोने का सोडा का भी उपयोग हम करते हैं। तो यह भी आप यहाँ पर था, चौथा था, जो कि लवणों से यहाँ पर निर्माण हुआ था रासायनिक पदार्थ। तो अगला जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। तो इसको हम जरा सा साइज में छोटा करते हैं। तो अगला जो हमारा आता है वो आता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसको हम कह सकते हैं पी ओ पी, यानी कह सकते हैं पॉप। तो गाइस यहाँ पर अगला जो हमारा टॉपिक है और अंतिम जो टॉपिक है वह क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। कहने का मतलब यह है कि मैंने आपको क्या क्या चीज़ों को बताया और इसको साइज में छोटा करके और मैंने आपको यहाँ पर समझाया, मैं यहाँ पर आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे जरा सा, कहाँ गई कहाँ गई कहाँ गई, हाँ, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि लवणों से रसायनों का निर्माण किया जाता है। तो मैंने यहाँ पर क्या क्या बात कर लिया, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बात कर लिया है और व्यंजक चूर्ण बात कर लिया और इसके बाद मैंने बेकिंग सोडा बात, बात कर लिया और इसके बाद धोने का सोडा भी मैंने बात कर लिया और अंतिम जो है वह क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो इसको हम बात करते हैं, ठीक है। तो बने रहिएगा वीडियो को एंड तक। आप यहाँ पर और कुछ ही बातें हैं जो कि आप इजीली समझ सकते हैं।
तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो प्लास्टर ऑफ पेरिस लिखा हुआ है। अब यह क्या है मामला? तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि जिप्सम, जिप्सम को 373 केल्विन, 373 अर्थात हम कह सकते हैं 100 डिग्री सेल्सियस पर हम जैसे ही गर्म करते हैं तो यह जल के अणुओं को क्या कर देता है, त्याग देता है, यानी हटा देता है। तो यहाँ पर आपको कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट बनता है। तो गाइस इसे ही हम कहते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। कहने का मतलब यह है कि जिप्सम को 373 केल्विन यानी कह सकते हैं अर्थात 100 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो यह जल के अणु को क्या कर देगा, त्याग देगा, और कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट यानी कैल्शियम सल्फेट यहाँ पर हो गया और इंटू वन बटा दो यानी अर्ध, अर्ध यानी आधा एच टू ओ यहाँ पर बनाता है। तो यही आपको क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप समझना यह है कि यार यहाँ पर जिप्सम आखिर क्या है। तो गाइस यहाँ पर अगर जिप्सम को समझेंगे तो जिप्सम क्या है, तो चूने के सल्फेट का एक, चूने के सल्फेट का एक खनिज पदार्थ होता है जिसको यहाँ पर आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो यह भी बात आपको ख्याल रखनी है, जिप्सम क्या है, तो चूने के सल्फेट का एक खनिज पदार्थ होता है जिसको हम जिप्सम कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने प्लास्टर ऑफ पेरिस का यहाँ पर डिफिनेशन दे दिया है और अब हम समझते हैं इसका और भी बातें। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो प्लास्टर ऑफ पेरिस सफ़ेद रंग का चूर्ण होता है, यानी हमारा जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है वह कैसा होता है, तो गाइस हमारा जो पाउडर होता है ना यार, पाउडर समझ रहे हैं, जैसे पाउडर देह में लगाने वाली जो पाउडर होता है उसकी तरह आपको यहाँ पर उजला होता है, इसका सफ़ेद चूर्ण होता है, और जिसमें जल मिलाने मिलाने पर यह क्या हो जाता है, पूर्ण जिप्सम ठोस में बदल जाता है। कहने का मतलब यह है कि जो हमारा चूना होता है, जैसे आप देखोगे घर और पेंट करने के लिए आते हैं, जैसे उसमें अगर हम जल मिलाते हैं तो क्या वो ठोस में बदल जाता है। तो गाइस वही तो है आपका जिप्सम, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप इसका उपयोग देखेंगे तो बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाएगा। उपयोग किया है तो टूटी हुई हड्डियों को सही जगह पर स्थिर रखने में हमें सहायता करती है, यानी हमारा जो प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी सफ़ेद रंग का जो चूर्ण होता है वह क्या करता है कि जब किसी का हाथ पैर या कहीं पर हड्डियां टूट जाती है तो हमें वह स्थिर रखने के लिए वहां पर प्लास्टर वहां पर वो झड़ के चिपकाया जाता है। तो गाइस हमारा टूटी हुई हड्डियों को कौन सही सलामत से जोड़ता है, तो वो होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा और इसका जो उपयोग है और है खिलौने तथा सजावट के सामान में भी हम यहाँ पर उपयोग करते हैं बनाने के लिए, ठीक है। और इसके बाद है दीवार की सतह को चिकना करने के लिए भी यहाँ पर उपयोग किया जाता है। जी हाँ, आपको तो पता ही है कि यार घर को जब चिकन करना है तो उसमें चूना का भी उपयोग हम करते हैं, ठीक है। तो और इसके बाद आता है हमारा अगला जो आता है टॉपिक, वह है बहुत ही आसान है, क्रिस्टलन जल। यह आखिर होता क्या?
तो गाइस अगर आप यहाँ पर देखिए आखिर होता है क्या, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो परिभाषा है, या छोटा सा टॉपिक है, आप यहाँ पर याद रख सकते हैं। तो लवण के एक सूत्र इकाई में जल के निश्चित अणुओं की संख्या को हम क्या कहते हैं, क्रिस्टलन का जल हम कहते हैं। जैसे अगर उदाहरण में अगर बात करें तो सी यू एस ओ फोर यानी कॉपर सल्फेट, और इसके बाद है फाइव एच टू ओ, यानी यहाँ पर जो पाँच जो यानी जल यानी फाइव जो एच टू ओ का अणु है यही आपको क्या कहलाएंगे, तो क्रिस्टलन जल का यहाँ पर आपको ये कहलाएंगे, ठीक है। तो एक छोटा सा टॉपिक था, ये आपको लगता है बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो गाइस यहाँ पर आपको समझना क्या था, यह जो हमारा जो चैप्टर है यहाँ पर समाप्त हो चुकी है। और हाँ गाइस अगर आपको यहाँ पर कुछ भी दिक्कत लगा हो ना तो वीडियो के नीचे एक प्यारा सा कमेंट कर देना यार, और मैं आपको एक अलग से वीडियो लेकर के आ जाऊंगा। तो चलिए आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होता है, और अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हैं तो एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए। Bye bye, take care, best of luck.